आईफोन के रिव्यू से पहले ये टेबल तो सेट करना पड़ेगा, उसके बाद ही दोनों आईफोन्स का रिव्यू होगा। तो हेलो एवरीवन, मैं हूं Atin Randhawa और मेरे पास रियल टेबल तो है नहीं, मतलब जो ऑफिस टेबल होता है बड़ा जिस पे बैठ के मैं रिव्यू दे सकूं। तो इसको सेटअप करते हैं, थोड़ा सा बेड पे आराम से बैठेंगे और आराम से चिल होके आपको दोनों फ़ोन्स का रिव्यू दूंगा। तो ये दोनों पड़े मेरे पास iphone 11 के डब्बे। तो थोड़ा सा डिफरेंस बता दूं, ये है iphone 11 2020 में जो ख़रीदा गया था अमेजन सेल से, और ये iphone 11 दो, जो 2021 में ख़रीदा गया है अमेजन सेल से। तो दोनों के दोनों अमेजन सेल से खरीदे गए हैं, बस फ़र्क इतना ही है, ये 2020 का, ये 2021 का। आगे अब इनमें क्या फ़र्क है, डब्बे में क्या फ़र्क है, एक साल यूज़ करने के बाद क्या फ़र्क पड़ा है पुराने वाले आईफोन में, वो सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और लाइक कर देना अगर अच्छी लगेगी तो। तो सबसे पहले तो आप डब्बे से देख के अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये जो पुराना वाला जो 2020 में ख़रीदा गया था उसका डब्बा कितना बड़ा है, और जो 2021 वाला मतलब अभी जो रिसेंटली ख़रीदा है उसका डब्बा बिल्कुल स्लिम है, मतलब हाफ साइज़ का है लगभग, थिकनेस जो है इसकी। बाकी जो है बिल्कुल सेम ही है, मतलब जैसे आईफोन बना हुआ है वो दोनों पे सेम ही बना हुआ है। और अंदर की बात कर लें, अंदर क्या क्या निकला था इसके अंदर, तो जो पुराना वाले पहले खोल लेते हैं। ये पुराना वाला एक साल हो गया मेरे को यूज़ करते को, तो ये आप देख सकते हो पर्पल कलर का मैंने लिया था। और पर्पल कलर के फ़ोन के अलावा पहले तो ये फ़ोन साइड में रख लेते हैं, आप पर्पल कलर से देख के सम, समझ जाओगे ये पुराना वाला है, 2020 वाला है, आगे जब भी मैं रेफ़र करूँगा। और ये है 2021 वाला, तो इसको भी साइड पे रख लेते हैं, ये फ़ोन को भी। और ये देखो ये वाइट कलर का जो 21 वाला है, ठीक है। अब इसको भी साइड पे यहाँ पे रख लेते हैं या उल्टा करके रखते हैं ताकि आपको इजीली पहचानने में इजी रहे। तो ये आप देख सकते हो ये पुराना वाला आईफोन है, मतलब है 11 ही, लेकिन 2020 वाला है, ये 2021 वाला है। अब डब्बे के अंदर क्या क्या निकला, तो जो नया वाला डब्बा है ये आप देख सकते हो, इसके अंदर ये कागज़ पत्थर थोड़े वो स्टिकर वगैरह, एक स्टिकर निकलता है एप्पल का, और ये पिन निकलती है साथ में जो सिम वगैरह निकालने के लिए वो निकली है, और साथ में ये चार्जर की वायर निकली है, जो कि देख लो ये वाली साइड तो नॉर्मल जो आईफोन की होती है लाइटनिंग वाली वही है, ठीक है। और जो दूसरी वाली साइड है वो आपको मिल जाती है टाइप सी। अब ये नए वाले की बात कर रहा हूँ मैं, नए वाले में टाइप सी मिलती है। अब पुराने वाले की बात कर लेते हैं, पहले इसको साइड में रख लेते हैं, नए वाले फ़ोन के सामने उसकी जो एक्सेसरी है वो रख लेते हैं, डब्बों के नीचे रख लेते हैं, पुराने डब्बे को नीचे रख लेते हैं क्योंकि जिसकी एक्सेसरी वो सारी की सारी बाहर है, क्योंकि मैं यूज़ करता हूँ रेगुलरली। तो पुराने आईफोन में मिला था ये, मतलब कि चार्जर का जो इसका 5 वॉट का चार्जर होता है, साथ में वायर, वायर में इस साइड तो लाइटनिंग ही है जैसे कि आईफोन में लगती है, और जो दूसरी साइड वाला था ये यूएसबी टाइप था, मतलब आप किसी भी चार्जर में लगा सकते हो। अगर आपके पास कोई और ब्रांड का भी चार्जर है, रेडमी, रियलमी, लेनोवो, कोई भी चार्जर, उसमें ये ईजिली लग जाता है, उससे भी ये फ़ोन चार्ज हो जाता है। तो ये चीज़, और साथ में थे हेडफोन्स। तो आप देख सकते हो 2020 में हेडफोन्स भी मिल रहे थे, चार्जर भी मिल रहा था, वायर भी मिल रही थी। 2021 में सिर्फ वायर मिल रही है चार्जिंग वाली। तो अब कर लेते हैं रेट की बात। वैसे तो मैंने रेट पहले भी बता रखा है, लेकिन फिर भी आपको बता देता हूँ दोबारा से, अगर कोई न्यू मेरे चैनल पे आया होगा तो। ये जो 2020 में मिला था ये मेरे को अमेजन पे ही मैंने ख़रीदा था और सेल में, और सेल में ये 52,000 का पड़ा था, वन ट्वेंटी एट जी बी वाला। और ये भी वन ट्वेंटी एट जी बी वाला है और ये इस बार की सेल में, अमेजन की सेल में जो, तो उसमें 44,000 का मिला है। तो आप देख सकते हो कुछ 8,000 का इन दोनों में डिफरेंस है, लेकिन 8,000 का डिफरेंस के बाद ये दो चीज़ें भी तो कम हो गई हैं, मतलब अब सिर्फ आपको ऐसा ऐसा ही आईफोन मिल रहा है। अब इसकी बैटरी हेल्थ की बात कर लेता हूँ मैं। नए वाले फ़ोन की तो मैं पहले आप दिखाता हूँ, 100% है। तो ये है नया वाला आईफोन, ये आप देख सकते हो वाइट कलर वाला। और इसकी बैटरी हेल्थ की बात करूँ तो ये आप देख सकते हो बैटरी हेल्थ के अंदर ये 100% अभी इसकी बैटरी हेल्थ, मतलब बिल्कुल फ्रेश पीस है, नया पीस पीस मिला है अमेजन सेल में। ऐसा कुछ नहीं कि फ्रॉड वगैरह हुआ हो, पुराना पीस दे दिया हो, रिफर्बिश दे दिया हो, क्योंकि बैटरी हेल्थ बिल्कुल 100% है। और बाकी वैसे भी फ़ोन बिल्कुल अनटच्ड है, कोई स्क्रैच नहीं था, कुछ नहीं था। तो ये है नए वाले आईफोन, मतलब 2021 वाले अमेजन सेल से जो मिला आईफोन उसकी बात। अब कर लेते हैं मेरे वाले आईफोन की बात। तो आप देख सकते हो ये है मेरा आईफोन और मैं इसको बैटरी हेल्थ निकालता हूँ। तो ये निकाल लिया मैंने अपने वाले आईफोन की बैटरी हेल्थ। आप देख सकते हो ये मेरा ही है पर्पल वाला, एक साल पुराना जो हो गया है, और इसकी बैटरी हेल्थ काफ़ी ज़्यादा डाउन है, ये आप देख सकते हो अभी 86% पे। एक साल मैंने इसको यूज़ किया, कोई इसको एसी वगैरह में फ़ोन को नहीं रखा, पूरा हीट होता था, मतलब गर्मियों में भी इसको पूरी तरह से यूज़ करता था मैं। अब मेरे यूज़ करने का पता है कैसे है कि मैं बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम यूज़ करता हूँ। मैं इस पर वीडियोज़ भी शूट करता हूँ, तो वीडियोज़ जब बनती है आपको पता ही है उस टाइम पे भी फ़ोन हीट होता है, जब कैमरा चालू होता है उस टाइम पे हीट होता है। फिर जब एडिटिंग है वो भी मैं इसी से करता हूँ। सिर्फ आज वाली जो वीडियो शूट हो रही है वो किसी और फ़ोन से हो रही है, एसुस का फ़ोन है, नहीं तो नॉर्मली मेरी सारी वीडियोज़ जो हैं इसी से शूट होती हैं। तो इसके कारण जो है इसकी एडिटिंग इससे होती है, फिर कैमरा रिकॉर्डिंग इससे होती है, बाकी पूरा दिन ये चला रहता है, चला रहता है। हाँ, मेरे को दिन में 2 बार चार्ज करना पड़ता है, उसके बाद ही मेरा काम चलता है। तो मेरा बहुत एक्सट्रीम यूजेज है, मतलब जो स्क्रीन ऑन टाइम भी 11-11 घंटे का हो जाता है इस फ़ोन के साथ। अभी अगर सामने दिखाई देगा तो मैं आपको दिखाता हूँ स्क्रीन ऑन टाइम। हाँ, लास्ट स्क्रीन ऑन टाइम पता है क्या, 17 घंटे। आपको विश्वास नहीं हो रहा तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो स्क्रीन ऑन टाइम सतारह, साढ़े सतारह घंटे। तो इतना ज़्यादा ज़्यादा स्क्रीन ऑन टाइम रहता है, तो आपको पता ही है 2 या 3 बार तो चार्ज करना ही पड़ेगा।
और बैटरी हेल्थ इसी वजह से इसकी डाउन गई है। तो आप देख सकते हो कि चौदह परसेंट बैटरी हेल्थ इसकी डाउन चली गई है एक साल के अंदर। बाकी अगर आप वीडियो क्वालिटी का पूछना चाहोगे कि इसकी वीडियो क्वालिटी कैसी है, तो उसके सैंपल्स जो हैं वो आपको मेरे चैनल पे पूरी भरपूर मिल जाएंगे। मतलब एक होता है कि मैं आपको अभी शूट करके दिखा दूं कि आइडियल कंडीशन में कि कैमरा कैसा है, एक होता है कि मैं डेली व्लॉग्स बना रहा हूँ, कभी रात है, कभी दिन है, कभी सूरज तेज है, कभी बारिश हो रही है, कभी इंडोर है, कभी आउटडोर है। तो उन सभी कंडीशंस में अगर आप जानना चाहते हो कि इसकी कैमरा क्वालिटी कैसी है iPhone 11 की, तो आप मेरे व्लॉग्स देख सकते हो। चार पांच व्लॉग्स भी आप देखोगे अलग अलग, तो आपको थोड़ा अंदाजा हो जाएगा कि इसका कैमरा कैसा परफॉर्म करता है। बाकी रही बात रेट की, तो रेट का तो ऐसा है कि इस बार सस्ता ज़रूर मिल रहा है ये आपको, लेकिन वही है कि आपको अठारह सौ रुपये का एक चार्जर, चार्जिंग ब्रिक अलग से खरीदनी पड़ेगी। फिलहाल इसके लिए मैंने नहीं खरीदी है क्योंकि मेरे पास अवेलेबल था एक चार्जर, तो उसी से हम दोनों फ़ोन चार्ज कर रहे हैं। इसको भी चार्जर मंगवाना है, लेकिन अभी फ़िलहाल थोड़ा वेट कर रहे हैं क्योंकि अभी काम चल रहा है, तो क्यों मंगवा के क्या करना। डील तो वैसे बहुत अच्छी है कि आपको आठ हज़ार रुपये सस्ता मिल रहा है पिछली बार से, लेकिन फिर भी ये है कि दो हज़ार आपको और खर्चना पड़ेगा। अगर हेड हेडफोन्स आप नहीं भी यूज़ करते, लेकिन चार्जर तो यूज़ करना पड़ेगा अगर आप आईफोन ले रहे हो तो। उस केस में फोर्टी फोर से ये फोर्टी सिक्स थाउजेंड, अठारह सौ रुपये और ऊपर डाल के फोर्टी सिक्स थाउजेंड अराउंड पड़ जाएगा। तो उस केस में भी ये अच्छी डील है। लेकिन आप ये भी देखो कि दो साल पुराना हो चुका है, इस टाइम आईफोन थर्टीन नया आया हुआ। बाकी इसमें प्रॉब्लम्स की बात करूँ तो प्रॉब्लम मेरे को आज तक कोई नहीं आई है, ना कभी हैंग हुआ फ़ोन, ना कोई और तरीके की प्रॉब्लम आई है। बाकी ये है कि मैं बचा के रखता हूँ, मैं इसको कवर में डाल के रखता हूँ। ये आप देख सकते हो ये हार्ड सा एक कवर है, तो इसमें डाल के रखता हूँ इस आईफोन को। उसकी वजह से इसमें कोई स्क्रैच वगैरह नहीं आए हैं, ना पीछे कोई स्क्रैच आए हैं, और आगे की तरफ भी मैंने स्क्रीन गार्ड डलवा के रखा था। एक दिन भी इसको बिना स्क्रीन गार्ड के मैंने यूज़ नहीं किया, तो उस वजह से बिल्कुल कोई स्क्रैच नहीं है और प्रॉब्लम भी कोई नहीं है। तो आप अगर और प्रॉब्लम भी कोई नहीं है, और तो अगर आप सेफली यूज़ करना जानते हो फ़ोन को, अगर आपका फ़ोन गिरता पड़ता नहीं रहता, तो आप ये ज़रूर ले सकते हो। और आपका यूज़ अगर इतना ज़्यादा हैवी है, क्योंकि मतलब हैवी से हैवी एडिटिंग इतनी स्मूथली हो जाती है, वो चीज़ का मेरे को बहुत अच्छा, और इसीलिए मैंने लिया। एक तो इसकी कैमरा क्वालिटी के लिए, क्योंकि मेरे को व्लॉग्स बनाने होते थे, और अल्ट्रा वाइड एंगल में भी इसकी अच्छी खासी क्वालिटी, मतलब जो इसका वाइड एंगल है, जो नॉर्मल वाला लेंस है, उससे तो उसकी क्वालिटी जो अल्ट्रा वाइड की थोड़ी सी कम है, लेकिन फिर भी बहुत, जितने भी बाकी के फ़ोन हैं एंड्रॉयड या फिर कोई और फ़ोन, इसके एप्पल के जो ऊपर वाले फ़ोन है उनकी बात नहीं कर रहा, लेकिन बाकी के जो फ़ोन हैं उनसे बहुत अच्छी है। तो कैमरा के लिए मैंने ये फ़ोन लिया था, और दूसरा लिया था कि मेरे को एडिटिंग वगैरह भी इस पर ही करनी है, तो वन ट्वेंटी एट जी बी वाला इसीलिए मैंने खरीद लिया और मैं बिल्कुल सेटिस्फाई हूँ। और तो अगर आप हैवी यूज़र हो और सेफली चलाना जा-, जानते हो फ़ोन, कि आप फेंकोगे नहीं फ़ोन ज़्यादा, तो आप ज़रूर जा सकते हो। लेकिन अगर आपका फ़ोन गिरता पड़ता रहता है और तो आप ये मेरे हिसाब से मत लो, क्योंकि सामने वाली साइड भी ग्लास है, पिछली साइड भी ग्लास है, और टूट जाएगा तो आपको अच्छा नहीं लगेगा यूज़ करना, और रिप्लेस करना बहुत महंगा पड़ेगा। तो यही थी ये वीडियो इन दोनों आईफोन्स को जो दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस के हैं। तो आपका क्या सोचना है इस वीडियो के बारे में, आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर देना, बाकी मेरे व्लॉग्स ज़रूर चेक करना, बड़े अच्छे व्लॉग्स बनाता हूँ, हिमाचल से हूँ और एंटरटेन करता रहूँगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।